दोस्तों अगर आप भी सुरे खुमार यालो और क्रिस्केल को खतरनाक बल्ले बाज मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर खिशेगा दोस्तों वेस्तों आप निजयो के चौथे टी-20 मुकाबले से पहले यूनिवर्स पॉज क्रिस्केल ने करी भाविशेवारी कर भारत के खिलाफ बयान देते हुई जर्म कर उगला जहर। खोड़े हो जाएंगे। तो आखरकार क्रिस गेल ने भारत और वेस्ट अंडीज के बीच इस सरीज में किस टीम को जीत का दावेदार बताया ये तो हम आपको बताएंगे ही तो वीडियो को एंडि तक जरूर देखिएगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोहित शर्मा सोरे कुमार यादो और क्रिस गेल में कौन सबसे खतरनाक बल्ले बास है हमें अपने जवाब कॉमेंट में जरूर बताएं दोस्तों भारत और वेस्ट अंडीज के बीच पांच मैचों की टीटवंटी सरीज कहली जा रही है जिसके तीन मुकाबले पूरे हो चुके हैं और इस दोरान भारती ट जीट दर्श करती हुए सिरीज के रोमांच को बरकरा रखा ऐसे में अब चौथा और पांच्वा मुकाबला फ्लोरिडा के मैदान पर होने वाला है चाहां पर चौथा मुकाबला 12 अगस्त को होने वाला है और पांच्वा मुकाबला भी सी मैदान पर 13 अगस्त को होगा इस 2020 स्रीज में भारती टीम ने अभी तक कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया है। जैसा लगता है भारत और वेस्टन डीज के बीच होने वाले चौथे और पांचवे मुकाबले में भारती टीम को हार का सामना करना पड़ेगा। को जीत नहीं मिल पाएगी क्योंकि हमारी टीम के पास भी भारत से बहतर बल्लेबाज और गेंदबाज मौझोद है। लेकिन भारती टीम के कुछ महतुपूर खिलाडी हच से जादा बेहतर प्रदर्शन कर देंगे। और भारती टीम को चोथे और पांच में मुकाबले में बुरी तरीके से हराएंगे।